जियोना बहुत खुश थी, क्योंकि वो अमेरिका के मिशिगन शेहर में अपने हस्बेंट थियोडोर के साथ वैलेंटाइन्स डे सेलिब्रेट करने आई थी. जियोना ने बहाँ सब प्लान कर रखा था. वो लोग पहले पिकनिक मनाने पास के एक फॉरेस्ट में जाएंगे और फिर शाम को बहाँ एक पॉपिलर जगहा लेक हिूरॉन की बीच पर बीच साइड डिनर करेंगे. पर उसकी खुशी कुछ देर की ही थी. क्योंकि वो दोनों जैसे ही होटल पहुचे, थियोडोर को एगदम से ओफिस की एक एमरजेंसी बिजनस मीटिंग का कॉल आ गया. वो बिजनस मीटिंग थियोडोर अवोईड नहीं कर सकता था. और इसलिए वो होटल रूम में खुशते ही काम करने में लग गया. इस बात पर जियोडोर और थियोडोर के बीच में लड़ाई हो गई. क्योंकि थियोडोर पिछले बहुत समय से जियोडोर के साथ बिलकुल भी टाइम स्पेंड नहीं करता था. 2400 घंटे वो बस अपने काम में ही लगा रहता था. उस दिन लड़ाई इतनी बढ़ गई कि ज जियोडोर गुसे में रूम से बाहर चली गई. ठियोडोर भी गुसे में अपना काम करने लग गया. जब काम करने के बाद उसका गुसा कम हुआ तो उसे जियोडोर की फिकर होने लगी. रात के 10 बज रहे थे और वो अभी तक ना तो वापस आई थी ना ही उसका कोई कॉल था, थियोडोर उसकी चिंता में उसे कॉल करने लगा, पर जब कई कॉल्स के बाद भी जियोना ने उसका फोन नहीं उठाया, तो वो उसे ढूंडने के लिए निकल गया, वो अपनी गारी में बैठा और पूरा शहर खोजने लगा, उसने जियोना को पूरे एरिया में थियोडोर जब लेक हुरोन की बीच पर पहुचा, तो उसे वहाँ जियोना कहीं नहीं दिखी, लेकिन चांद की रोशनी में उसे समुंदर के पास खड़ी एक लड़की दिखाई दी, परिशान थियोडोर उस लड़की के पास उससे ये पूछने जाने लगा, कि क्या उसन जियोना को कहीं देखा है, पर जैसे जैसे वो उस लड़की के पास जा रहा था, उसे एहसास हुआ कि वो लड़की लेक की तरफ देखकर बस रोए जा रही थी, उसने ध्यान से देखा तो उस लड़की की उम्र कुछ 14-15 साल की लग रही थी, रात खतम होने ही वाली थी, औ वो इस समय ऐसी जगा पर क्या कर रही थी, थियोडोर उसके पास गया, और उसने उस लड़की की इस हालत की वज़ा पूछी, जिसके जवाब में वो लड़की और जादा रोने लगी, फिर अचानक वो लड़की थियोडोर से मदद मागने लगी, कि थियोडोर उसको दूस थियोडोर को कुछ भी समझ नहीं आया, और वो डर के मारे वहाँ से भागने लगा, और भागते भागते उसे आखिर कार बीच के एंड में अपनी बीवी जियोणा दिखी, उसने उसे देखते ही गले लगा लिया, और उसे अपने साथ ले जाने के लिए उसका हाथ पर जियोणा जैसे पत्थर की तरहा वहाँ जम सी गई थी, और वहाँ से हिल ही नहीं रही थी, वो बस लेक की तरफ देखकर एक ही चीज बोल रही थी, वो लड़की मुझे अपने साथ लेने आई हैं, और वो मुझे अपने साथ ले जा रही है, तियोडोर को कुछ समझ मे नहीं आया, लेकिन जब उसने जहां जियोणा देख रही थी, उस तरफ देखा, तो वो देखकर उसके रुहु काब गई, क्यूकि वहाँ वही लड़की खड़ी थी, जो कुछ देर पहले थियोडोर को मिली थी, और उसका चेहरा अब पूरी तरह से नीला पड़ चुका थ और उसका पूरा शरीर पानी में भीगा हुआ था, उसे देखकर ऐसा लग रहा था कि जैसे वो जिन्दा ही नहीं हो, थियोडोर बहुत ही जादा डर गया, और अपनी सारी ताकत लगा कर जियोणा को बहां से लेकर जाने की कोशिश करने लगा, पर जियोणा बहां से हिल ही नहीं रही थी, बलकि अब वो लेक के गहरे पानी की तरफ चलना शुरू कर चुकी थी, थियोडोर अपना पूरा दम लगा कर उसको जमीन की तरफ खीचने की कोशिश कर रहा था, पर जियोणा पर कोई असर ही नहीं हो रहा था, और वो अस लड़की के पीछे पीछे पानी के अंदर जाय जा रही थी, थियोडोर ने अपनी पूरी जान लगा दी, लेकिन तभी थियोडोर को अचानक ही धक्का लगा, और वो दूर जाकर कहीं गिरा, जब तक वो वापस उठकर जियोणा को बचाने जा पाता, जियोणा उस लड़की के पीछे पीछे पानी के अगल हो गया, कि उसने जियोणा को ढूनने के लिए खुद उस लेक में कूद गया, पर जियोणा उसे कहीं नहीं मिल रही थी, तभी एक आदमी ने थियोडोर को पानी में डूटते हुए देखा, और जल्दी से जाकर उसे बचा लिया, थियोडोर पानी से बहर निकलते ही बिहोश पड़ गया, जब वो उठा, तो वो उस आदमी से पूछने लगा, कि वो लड़की जिसके पीछे जियोणा उस पानी में चली गई थी, और जो उसके सामने गायब हो गई थी, वो कौन थी, जब उस आदमी ने थियोडोर के सवाल का जवाब दिया, तो वो सुनकर तियोडोर के रोंपे खड़े हो गए, उस आदमी ने उससे बताया कि वो लड़की जो वहाँ दिखी थी, वो 14 साल की मिनी कुए की आत्मा थी, मिनी कुए कई साल पहले उसी एरिया में अपने पेरेंट्स के साथ रहती थी, और एक सेलर से बहुत ज़्यादा प्यार करती थ तो मिनी उससे मिलने के लिए बहुत उत्सुक थी, और उसके पेरेंट्स उस सेलर के साथ मिनी के रिष्टे के सक्त खिलाफ थे, और उन्होंने उस दिन मिनी को उस सेलर से मिलने के लिए जाने नहीं दिया, कुछ दिन बाद मिनी को खबर मिली कि एक समुदरी तूफान में वो सेलर की मौत हो गई। वो खबर सुनने के बाद मिनी से रहा नहीं गया और वो भाग कर लेख हुरॉन की बीच पर पहुची। वो इतने सदने में आ गई कि उसने वहां खड़े लोगों पर चीखना शुरू कर दिया। और कुछी पलो में लेख हुरॉन में डूप कर उसने अपनी जान देती। उस दिन के बाद से कोई भी लेख हुरॉन के बीच पर अकेला नहीं जाता। क्योंकि वहां जो भी अकेला गया है उसको मिनी की आत्मा अपने साथ पानी में ले जाकर डुबा कर मार देती है। अपने काम को छोड़ कर अपनी वाइफ के साथ होता तो उसका प्यार शायद आज जिन्दा होता। ये कहानी एक सची घटना पर अधारित है जिसके बारे में आप ऑनलाइन भी पढ़ सकते हैं। और इस वैलेंटाइन्स डे मेक शोर करिये कि आप जिन लोगों से प्यार करते हैं उनकी लिए समय निकालें और उनकी लिए कुछ स्पेशल करें। और अगर आपको एक कहानी अच्छी लगी तो हमारा चैनल कूनी मंडे सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलेगा।